श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है। शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करने का विशेष महत्व माना जाता है। ऐसे में ही दोस्तों, आज हम आप सभी दर्शकों को शुक्रवार के दिन का एक छोटा सा एक लौंग का अचूक उपाय इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि शुक्रवार के दिन कुछ श्रेष्ठ उपाय करने से माता लक्ष्मी, माँ धन वैभव लक्ष्मी का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। ऐसे में इन उपायों को करने से माँ लक्ष्मी निर्धनता, माँ लक्ष्मी व्यक्ति की गरीबी निर्धनता को समाप्त कर देती है और दुर्भाग्य से सौभाग्य की प्राप्ति होती है। ऐसे में दोस्तों, आज का यह उपाय बहुत ही कारगर सिद्ध होगा। जिन व्यक्तियों को धन का लाभ नहीं मिल पा रहा है, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद नहीं मिल पा रहा है, वे सब इस उपाय को कर अपनी निर्धनता को, अपने दुर्भाग्य को समाप्त कर सकते हैं। ऐसे में दोस्तों, आप सभी को ज़्यादा कुछ नहीं, मात्र कुछ छोटे छोटे उपाय, जिस उपाय को आप किसी भी शुक्रवार को कर सकते हैं, किसी भी शुक्रवार की शाम को कर सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा लाभ देखने को मिलता है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा। हर बार की तरह कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखिएगा, क्योंकि इस उपाय को करने से आपका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा, आपकी निर्धनता समाप्त हो जाएगी, आपकी गरीबी समाप्त हो जाएगी। दोस्तों, कहा जाता है कि जो लौंग होती है, लौंग हमारे खाने का स्वाद बढ़ाने के साथ साथ ही हमारे रसोई घर में पाई जाती है। अगर आपके पास लौंग नहीं है तो किसी भी बाज़ार में से आप खरीद कर ला सकते हैं। साथ ही लौंग के कई चमत्कारिक उपाय भी बताए गए हैं, कहे गए हैं कि यह निर्धनता को समाप्त कर देते हैं, दुर्भाग्य को समाप्त कर देते हैं। इसी प्रकार दोस्तों, ये भी कहा जाता है कि अगर कोई व्यक्ति शुक्रवार की रात एक लौंग को लेकर और उस लौंग को अपने सिर से और पाँव तक सात बार उभार कर उसके बाद में ओम नम ह्रीं क्लीं शुभ स्वाहा इस मंत्र को बोलकर अगर अपने घर के चौखट पर फेंक देता है, यानी कि चौखट से बाहर फेंक देता है, तो उससे घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है, घर की नेगेटिव जो ऊर्जा होती है वह दूर होती है, घर में सुख शांति बनी रहती है, घर में दूर जो नकारात्मक शक्तियां होती हैं वह घर से दूर होती हैं, घर में दुर्भाग्य से सौभाग्य की प्राप्ति होती है और घर में निर्धनता समाप्त हो जाती है। ऐसे में दोस्तों, आप सभी इस कार्य को कीजिएगा, बहुत ही अच्छा आपको लाभ प्राप्त होगा। साथ ही वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।